बड़ी खबर यह है कि ansar की एक तस्वीर सामने आई है जिसमें उसके हाथ में पिस्टल नजर आ रही है। ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। लगातार देखिए, जब से ये हिंसा हुई जहांगीरपुरी में, उसके बाद से लगातार वीडियोस और तस्वीरों का सामने आने का सिलसिला जारी है और अब दिल्ली हिंसा के आरोपी की एक नई तस्वीर सामने आई है जिसमें उसके हाथ में बंदूक नजर आ रही है। तस्वीर में बंदूक के साथ दिख रहा है ansar. मास्टरमाइंड दिल्ली हिंसा का ansar को माना जा रहा है और लगातार इस मामले में तफ्तीश तेज होती जा रही है। जो वीडियो सामने आ रहे हैं उसके आधार पर चुन चुनकर अपराधियों को, उपद्रवियों को पकड़ा जा रहा है। चौबीस लोगों की गिरफ्तारी अब तक इस मामले में हो चुकी है और संभावना है कि आज कुछ और गिरफ्तारियां हो सकती है। लेकिन इन सबके बीच ansar की ये तस्वीर सामने आई है जिसमें उसके हाथ में पिस्टल नजर आ रही है।
तो ये हिंसा एक फोन से शुरू हुई तो एक फोन कॉल ने दिल्ली को सुलगा दिया। सूत्रों की माने तो हनुमान जयंती के दिन जहांगीरपुरी में शोभा यात्रा जैसे ही मस्जिद के पास पहुंची, मुख्य आरोपी ansar के पास एक फोन आया और फिर वो चार से पांच लोगों को साथ लेकर शोभा यात्रा में पहुंच गया और बहसबाजी करने लगा। देखते ही देखते बहस झड़प में बदल गई और पथराव शुरू हो गया। पुलिस अब ansar के फोन खंगाल कर फोन करने वाले शख्स को तलाश रही है। ansar की असलम के साथ पुलिस कस्टडी बढ़ गई है। पुलिस दो दिनों तक दोनों से पूछताछ कर सकती है।
ansar, जिसको दिल्ली पुलिस इस पूरे दंगे के मुख्य आरोपी बता रहा है, उनकी कॉल डिटेल्स को दिल्ली पुलिस अभी प्रोब कर रही है, क्योंकि सूत्रों के मुताबिक दिल्ली पुलिस को इन्वेस्टिगेशन के दौरान ये पता चला है कि ansar को दंगे के ठीक पहले कई कॉल्स मिले, जिसके बाद वो चार से पांच लोगों को लेके यहां दंगे में शामिल हुए। कौन वो लोग थे जिन्होंने ansar को कॉल करके बुलाया था, इसके लिए दिल्ली पुलिस अभी उनकी जो सारी कॉल डिटेल्स है उसकी छानबीन कर रही है।
दिल्ली हिंसा में ansar का रोल संदिग्ध है। ansar को सबसे पहले गिरफ्तार किया गया था। गिरफ्तारी के वक्त ही उसने कबूल किया था कि वो दंगे में शामिल है। शोभा यात्रा के संयोजक और जहांगीरपुरी हिंसा में जख्मी उमा शंकर दुबे ने तो ansar पर धमकाने का आरोप लगाया। ansar के अलावा दिल्ली के दो और दुश्मन हैं, असलम और सोनू शेख। सोनू शेख को कल देर शाम गिरफ्तार किया गया। सोनू वही शख्स है जो सोलह अप्रैल को जहांगीरपुरी में गोली चलाता दिख रहा था। तारीख सोलह अप्रैल, जगह जहांगीरपुरी, दिल्ली। ब्लू कुर्ता में पिस्टल ताने इस शख्स की पहले दिन से ही तलाश थी। पहले दिन से इसका वीडियो सोशल मीडिया पर तैर रहा है। दिल्ली के जहांगीरपुरी इलाके के कुशल चौक पर सोलह अप्रैल की शाम गोली चलाता दिख रहा था।
उस वक्त Delhi तैंतीस सुलग रही थी। हनुमान जयंती की शोभा यात्रा में हिंसा भड़क चुकी थी। ब्लू कुर्ता वाले गोलीबाज का वीडियो वायरल होते ही पुलिस ने उसकी पूरी कुंडली खंगाल ली। नाम, पता, घर, परिवार सब पता चल गया। गोलीबाज की पहचान सोनू शेख के तौर पर हुई। जहांगीरपुरी में ही पता ठिकाना है, चिकन का काम करता है। सोमवार को पुलिस की टीम सोनू के घर पर दबिश की। भाई सलीम शेख को हिरासत में लेकर पूछताछ की, फिर जाकर सोनू शिकंजे में आया। सोमवार देर शाम जहांगीरपुरी के मंगल बाजार से ही सोनू शेख को गिरफ्तार कर लिया गया। सोनू शेख से रात भर पूछताछ होती रही। पुलिस जानना चाहती है कि किन हालात में उसने फायरिंग की, किस पर गोली चलाई, पिस्टल उसके पास कैसे आई, वो किन लोगों के संपर्क में रहा, क्या हिंसा की पहले से साजिश थी। पुलिस उसके फोन खंगाल रही है, हर उस शख्स को तलाश रही है जिसे सोनू ने सोलह अप्रैल के बाद या उनके आसपास फोन किया। सोनू की तरह ansar असलम को भी हिंसा का मास्टरमाइंड माना जा रहा है। तीनों की लिंक तलाशी जा रही है। पता किया जा रहा है कि कहीं तीनों को कहीं से आदेश तो नहीं मिल रहा था। हथियार सप्लायर पर भी नजर है। सूत्रों के मुताबिक इस मामले में delhi police गुल्ली नाम के शख्स को भी तलाश रही है। Delhi से हिमांशु मिश्रा और श्रेया चटर्जी के साथ aaj tak ब्यूरो।